Hello everyone, home science let's crack it पर आप सभी का स्वागत है। मैं यहाँ पर होम साइंस नेट का पेपर डिस्कस कर रही हूँ जो कि मार्च में कंडक्ट हुआ था और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 51 क्वेश्चन से। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है the psychological aspects of colour are, colour have the property of seeming the to advance. B है colours change the dimension of objects, colors can affect the mood of an individual, colors have a very definite effect on each other, colors add to weight of an object. ठीक है, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, हिंदी में भी देख लेते हैं। रंग के मनोवैज्ञानिक पक्ष हैं। पहला है रंग में निकट आने की प्रतीति के गुण होते हैं, रंग वस्तुओं के आयाम को बदल देते हैं, रंग किसी व्यक्ति की मनोदशा को प्रभावित कर सकता है, रंग के एक दूसरे पर बहुत निश्चित प्रभाव होते हैं और रंग किसी वस्तु के वजन में वृद्धि करता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है, एक तो पहला हो जाएगा colours have the property of seeming to advance. Okay, तो ये पहला ऑप्शन सही है। फिर है colours change the dimension of object, ये नहीं सही है। Colours can affect the mood of an individual, तो ऑब्वियसली ये करता है। Colours have a very definite effect on each other, तो यहाँ पर ए, सी और डी वाला ऑप्शन से नहीं, इसका मतलब है कि पहला ऑप्शन सही है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है the cost of project includes cost and installation of plant and machinery, cost of land, sales revenue, technical know how cost या फिर सर्वे ऑफ मार्केट। परियोजना की लागत में सम्मिलित होती है संयंत्र एवं मशीनरी की कीमत और संस्थापन, जमीन की कीमत, बिक्री राजस्व, तकनीकी ज्ञान की लागत या फिर बाजार का सर्वेक्षण। तो यहाँ पर जो सॉरी तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अगर जो प्रोजेक्ट कॉस्ट होगा उसमें क्या-क्या चीजें इंक्लूड होंगी। तो एक तो पहला आ जाएगा cost of installation and sorry cost and installation of plant and machinery, ये हो जाएगा। कॉस्ट ऑफ लैंड आ जाएगा, सेल्स रेवेन्यू नहीं आएगा, ना ही सर्वे आएगा, और टेक्निकल नो हाउ कॉस्ट, यानी कि ए, बी और डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इट मीन्स जो फोर्थ नंबर है वो बिल्कुल राइट आंसर है। फिर है 53 नंबर क्वेश्चन है कि characteristic of adolescence thinking are, first is egocentrism, second is imaginary audience, personal fable, illusion of vulnerability या फिर इल्यूजन ऑफ इनवल्नरेबिलिटी। हिंदी में भी देख लेते हैं किशोर किशोरियों के चिंतन की कौन सी विशेषताएं हैं। अहम केंद्रवाद, काल्पनिक श्रोता दर्शकगण, निजी दंत कथा, अरक्षितता का भ्रम या फिर अरक्षितता का भ्रम। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है एक तो पहला हो जाएगा ईगोसेंट्रिज्म, दूसरा इमेजिनरी ऑडियंस, पर्सनल फेबल, और यहाँ पर आप देखिएगा कि तीन है ऑप्शन ए बी सी, तो ए बी सी का बस एक ही ऑप्शन है यहाँ पर और तीनों में ए बी सी कंटिन्यूअस में नहीं है, तो ए बी सी तो ऑब्वियसली यहाँ पर डी है, तो फोर्थ वाला ऑप्शन सही होगा। लेकिन जो इसमें एक्चुअली इसमें डी नहीं होना चाहिए, वल्नरेबिलिटी नहीं होनी चाहिए, इसके जगह पर इनवल्नरेबिलिटी होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ, ये आप देख सकते हो कि ये जो है डेविड एल्काइंड की थियरी है, डेविड एल्काइंड की थियरी है जो कि जीन पियाजे के, जीन पियाजे ने जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थियरी दी है उस पर बेस्ड है। ठीक है, क्योंकि जो एल्काइंड हैं ये क्या थे, ये स्टूडेंट, पियाजे के ही स्टूडेंट हैं और ये जो है बहुत ज्यादा उनका जो वर्क था उससे बहुत ज्यादा फैसिनेटेड थे। तो जो डेविड एल्काइंड की थियरी ये है, इन्होंने आप देख सकते हो कि इन्हें चार जो है पॉइंट दिए हुए हैं। पहला एडोलसेंट ईगोसेंट्रिज्म। ईगोसेंट्रिज्म का मतलब होगा adolescents are overly concerned with their own thoughts and feeling, यानी कि जो एडोलसेंट्स हैं वो अपनी, उनकी जो थॉट्स है, उनकी जो सोच है, उनकी जो भावनाएँ हैं, फीलिंग्स हैं, उसके लिए बहुत ज्यादा कंसर्न्ड होते हैं। ये आपने भी पढ़ा होगा इनकी कैरेक्टरिस्टिक में, तो वो ईगोसेंट्रिज्म बोलते हैं। दूसरा इमेजिनरी ऑडियंस। अब चूँकि वो खुद के लिए जो उनके विचार हैं, जो उनकी फीलिंग्स है, उसके लिए इतना ज्यादा ओवर जो कंसर्न होते हैं, तो वो क्या करते हैं, उनको ऐसा फील होता है कि जो अदर्स हैं वो सिर्फ उन्हीं को कॉन्स्टेंटली देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं। यानी कि उनके अंदर क्या होता है, इमेजिनरी ऑडियंस, उन्हें लगता है कि जो अदर लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं को देख रहे हैं। ठीक है, फिर इसी की वजह से इनमें क्या होता है, तीसरा है पर्सनल फेबल, यानी कि ये क्या बिलीव करते हैं कि their experience and feelings are unique, क्योंकि सब इन्हीं को देख रहे हैं, इन्हीं को वॉच कर रहे हैं, इन्हीं को मॉनिटर कर रहे हैं, तो इनको क्या लगता है कि इनके जो अपने एक्सपीरियंस है, अनुभव है, इनकी जो फीलिंग्स है, इनकी जो सोच है वो यूनिक है, वैसा किसी की नहीं है। वो जैसा सोचते हैं, यानी जो एडोलसेंट हैं वो जैसा सोचते हैं, जैसा अनुभव करते हैं, जैसा फील करते हैं, वैसा कोई और नहीं करता है। ठीक है, फिर इसमें चौथा आता है इल्यूजन ऑफ इनवल्नरेबिलिटी, जबकि ऑप्शन में इन्होंने वल्नरेबिलिटी राइट दिया हुआ है, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है तो हमें यही लगाना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर राइट होना चाहिए, इनवल्नरेबिलिटी होना चाहिए। इसका मतलब है think that misfortune happens only to others, यानी कि वो ऐसा सोचते हैं कि जो दुर्भाग्यपूर्ण काम है वो सिर्फ दूसरों के साथ में होते हैं, दूसरों के साथ हो सकते हैं, उनके साथ नहीं हो सकते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि वो यूनिक है और उनके जो विचार हैं, उनकी जो फीलिंग्स हैं वो यूनिक हैं, हर कोई उनको देख रहा है, तो इस वजह से वो बहुत ज्यादा ओवर कंसर्न होते हैं खुद के लिए। ओके, तो यहाँ पर ए बी सी डी वाला वैसे तो ऑप्शन सही है, लेकिन यहाँ पर इनवल्नरेबिलिटी होना चाहिए, यानी कि ए बी सी और ई होना चाहिए। ओके, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Head Start contains these basic principles: the provision of a high quality early childhood education, the promotion of good health, zero participation of parents in the program in which their children participate, the use of families of social, uh, services in the community when needed, the children are not allowed to communicate.
शुरुआती बढ़त यानी कि जो हेड स्टार्ट है कि कौन से मूल सिद्धांत है? प्रारंभिक बाल्यावस्था में उच्च गुणवत्ता परक शिक्षा का प्रावधान, अच्छे स्वास्थ्य को प्रोत्साहन देना, उन कार्यक्रम अभिभावकों की शून्य भागीदारी जिनमें उन, उनके बच्चे भाग लेते हैं, जरूरत होने पर समुदाय में सामाजिक सेवाओं के परिवारों का उपयोग करना और बच्चों को संप्रेषण करने की अनुमति नहीं होती है। तो अब चूंकि इसमें हेड स्टार्ट का मतलब हो गया शुरुआती बढ़त, तो इसके बेसिक प्रिंसिपल एक तो पहला हो जाएगा the provision of a high quality early childhood education, पहली प्रायोरिटी होती है, ठीक है। फिर दूसरा है the promotion of good health होता है, और फिर यहाँ पर जीरो पार्टिसिपेशन तो बिल्कुल भी नहीं होगा। फिर यहाँ पर डी आ जाएगा the use of families of social services in the community when needed, और children are not allowed to communicate, ये भी नहीं होगा। ओके, तो यहाँ पर बी, ए, बी और डी वाला ऑप्शन सही होगा, it means second is right answer. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पर। 55 नंबर क्वेश्चन है, human development is a unique field because it is interdisciplinary, irrelevant across the life span, combination of theory and practice, personal application along with professional application and an art field. मानव विकास एक अनूठा क्षेत्र है क्योंकि ये है अंतर्विषयक, जीवन काल भर में अप्रासंगिक सिद्धांत और व्यवहार का संयोजन, पेशेवर अनुप्रयोग के साथ साथ निजी अनुप्रयोग और या फिर एक कला क्षेत्र। तो जो मानव विकास है वो एक यूनिक फील्ड है क्योंकि ये इंटरडिसिप्लिनरी है और ये जो है combination of theory and practice है और personal application along with professional application है। तो ए, सी और डी वाला ऑप्शन सही होगा, it means fourth is right answer. 56 number question है, Apgar scoring is used to test muscle BMR, colour, reflex action या फिर ब्रीदिंग। तो जो APGAR scale होता है, APGAR स्कोरिंग होता है, उसे क्या-क्या, किस किस चीज को स्कोर किया जाता है या फिर क्या हम कहें कि परीक्षण किया जाता है। मांसपेशी, बीएमआर, वर्ण यानी कि रंग, प्रतिवर्त प्रक्रिया या फिर श्वसन। बीएमआर का मतलब होगा बेसल मेटाबॉलिक रेट। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ स्केल, ये होती है स्केल। ओके, तो यहाँ पर ये स्केल है। अब इसमें पांच पॉइंट्स जो है कंसीडर किए जाते हैं, इनका परीक्षण किया जाता है, अपीयरेंस, पल्स, ग्रिमेस और एक्टिविटी और रेस्पिरेशन। इसमें तीन स्कोर दिए जाते हैं, जीरो, वन और टू। अब जो APGAR scale है इसमें जो टोटल स्कोर होता है वो जीरो टू टेन होता है। मान लीजिए, अ, कोई बच्चा जो ये पांच कैटेगरी इसमें डिवाइड की गई है, इन पांचों में वो दो दो नंबर पाता है, यानी कि स्कोर टू सब में गेन करता है तो मैक्सिमम उसका क्या हो जाएगा, दस नंबर हो जाएगा। अगर वो जीरो गेन करता है तो मिनिमम जीरो हो जाएगा, यानी कि जीरो टू टेन तक वो स्कोर कर सकता है। अब अपीयरेंस का मतलब होता है कि बच्चे के स्किन का कलर कैसा है, अगर पिंक है तो उसको दो नंबर मिलेंगे। अगर उसकी एक्सट्रीमिटीज ब्लू है, यानी कि जो हाथ और पैर का कलर ब्लू है लेकिन और, अ, पिंक है तो उसको वन मिलेगा। पूरा ब्लू या फिर येलो है, पेल और ब्लू है तो जीरो हो जाएगा। पल्स रेट अगर, अ, more than hundred BPM beat per minute होता है, बीपीएम का फुल फॉर्म। ओके, तो यहाँ पर बीट पर मिनट, ठीक है। अगर मोर देन 100 है देन 2 स्कोर होगा, लेस देन 100 है तो 1 है, नो पल्स होगा तो 0 हो जाएगा। ग्रिमेस का मतलब है कि बच्चा, आ, रो रहा है और अपने हाथों पैरों को बाहर फेंक रहा है, यानी कि जो उसकी हम कह सकते हैं कि, आ, पूरी तरीके से जो है उसकी जो अंदर मसल्स हैं, आ, उसकी जो एक्टिविटीज है पूरी तरीके से वो काम कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि वो प्रॉपर, ग्रीमेस का मतलब ऐसे होता है कि जो बच्चे अपने फेस को अलग-अलग तरीके से जो है मूव करते हैं, यानी कि उनको अच्छा अगर नहीं लग रहा तो मुंह बनाना, ग्रीमेस का मतलब होता है मुंह बनाना, ठीक है। तो अगर बच्चे रोते वक्त मुंह बना रहे हैं, अपने हाथों पैरों को इधर उधर फेंक रहे हैं, तो उसको 2 नंबर दिया जाएगा। और वीक क्राई है तो 1 नंबर दिया जाएगा। कोई रिस्पॉन्स नहीं हो रहा है स्टिमुलेशन का, यानी कि बच्चों को अगर आप टच कर रहे हो या फिर हल्का सा उसको परेशान कर रहे हो, तो अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है तो इसका मतलब वो 0 स्कोर हो जाएगा उसका। एक्टिविटी का मतलब हो गया उसकी मसल एक्टिविटी या फिर हम कहें रिफ्लेक्स एक्शन। तो अगर एक्टिव मूवमेंट है, दोनों हाथ पैर उसके प्रॉपर चल रहे हैं तो स्कोर 2 दिया जाएगा। आर्म्स और लेग्स को केवल वो फैला रहा है तो 1 नंबर दिया जाएगा। कोई मूवमेंट नहीं है तो 0 स्कोर दिया जाएगा। रेस्पिरेशन है ब्रीदिंग, अगर स्ट्रॉन्ग क्राई है, क्योंकि बच्चे जब रोते हैं तो उनकी ब्रीदिंग प्रोसेस, यानी कि जो ब्रीदिंग वो अच्छी लेते हैं, तो स्ट्रॉन्ग क्राई है तो 2 नंबर मिलेगा। स्लो और इरेगुलर है तो 1 नंबर, अगर कोई ब्रीदिंग नहीं है तो 0 स्कोर किया जाएगा। तो इसी बेसिस पर पता चलता है अगर बच्चे को 7 नंबर, 8 नंबर, 9, 10 इतने मिल रहे हैं तो इसका मतलब है कि बच्चे का जो APGAR score है वो अच्छा है। ओके, तो यहाँ पर आप ये फुल फॉर्म है अपीयरेंस, पल्स, ग्रिमेस, एक्टिविटी और रेस्पिरेशन, APGAR का ये फुल फॉर्म है। तो यहाँ पर आप देख चुके हो मसल आ जाएगा, BMR कहीं नहीं दिया है, कलर है स्किन कलर, रिफ्लेक्स एक्शन है उसका और ब्रीदिंग। तो A C D E वाला ऑप्शन सही होगा, A C D E only, यानी कि थर्ड वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही है, BMR नहीं होगा। फिर आता है 57 number question, the characteristics of extension are, it is competitive process, cooperative process या फिर flexible in nature, uses formaleducation approach या फिर in is informal in nature. तो जो विस्तार यानी कि एक्सटेंशन है उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। ये एक प्रतिस्पर्धात्मक प्रक्रिया या फिर सहकारी प्रक्रिया है या फिर प्रकृति में लोचदार है या फिर औपचारिक शिक्षा दृष्टिकोण का प्रयोग किया जाता है इसमें या फिर प्रकृति में अनौपचारिक होता है। तो जो क्या बोलते हैं एक्सटेंशन की विशेषताएं हैं, कॉम्पिटिटिव प्रोसेस नहीं बल्कि ये एक कोऑपरेटिव प्रोसेस है, इसमें सब लोग मिलकर काम करते हैं तभी ये प्रोग्राम सफल हो पाता है जो भी इसके अंतर्गत चलाए जाते हैं। फ्लेक्सिबल इन नेचर होता है और it is informal in nature होता है, ना कि फॉर्मल होता है। ओके, तो यहाँ पर बी, सी और ई वाला ऑप्शन सही है, इट मींस थर्ड वाला ऑप्शन सही है। थोड़ा सा हम इसको देख लेते हैं।
सॉरी, हाँ यहाँ पर है। अब हम अगर कम्युनिकेशन की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर तीन प्रकार के कम्युनिकेशन होते हैं, सॉरी एजुकेशन की बात करें तो तीन प्रकार के एजुकेशन होते हैं, फॉर्मल, इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल। अब यहाँ पर जो है तीनों में डिफरेंस होता है, ठीक है। जो फॉर्मल एजुकेशन होता है यानी कि औपचारिक जो शिक्षा होती है वो रिस्ट्रिक्टेड होती है स्कूल और कॉलेज तक, यानी कि जो हम स्कूल और कॉलेज में ले रहे हैं यूनिवर्सिटी लेवल पर जो शिक्षा रहे हैं जिसमें कि फिक्स्ड करिकुलम है, तो वो जो है फॉर्मल एजुकेशन है आपकी। इनफॉर्मल जो कि लाइफ लॉन्ग चलती है और नॉन फॉर्मल जो कि कॉन्टिन्यूअस लगातार चलती रहती है। फॉर्मल जो है लिमिटेड और नैरो होती है, इसका स्कोप दोनों का वास्ट है। फॉर्मल जो है स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में होता है ये, और जो इनफॉर्मल ये आप घर में ले सकते हो, मार्केट में ले सकते हो, प्लेग्राउंड, टेम्पल, यानी कहीं जहाँ से जहाँ कहीं भी आप अपने आसपास चारों ओर से जो शिक्षा ले रहे हो वो आपकी इनफॉर्मल एजुकेशन कहलाती है। जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन है ये structured organisation and institute providing daily experience, यानी कि ऐसे ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूट जो कि डेली एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, तो वो नॉन फॉर्मल कहलाते हैं। फॉर्मल जो है इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट ऑफ मैन करता है, इट लेज स्ट्रेस प्रैक्टिकेबिलिटी और ये ऑलराउंड डेवलपमेंट होता है। इसमें फिक्स्ड सिलेबस और करिकुलम होता है, इसमें जो करिकुलम है इज द लाइफ इटसेल्फ होता है, कोई फिक्स करिकुलम नहीं होता है। और जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन होता है उसमें जो है नीड बेस्ड सिलेबस होता है, यानी कि जैसे आवश्यकता होती है उसी के अनुसार सिलेबस तैयार किया जाता है। रूल्स की बात करें तो it has rigid and fixed rules and regulation होता है, यानी कि जैसे आप स्कूल और कॉलेजेस में हैं, आपको फिक्स टाइम पर आना है, कॉलेज आना है, फिक्स टाइम पर आपकी क्लासेस चलेंगी, फिक्स टाइम पर आपका लंच होगा, तो हर एक चीज का टाइम फिक्स होता है और रिजिड होता है। जबकि इनफॉर्मल एजुकेशन में कोई रूल्स नहीं होते हैं, कोई रेगुलेशन नहीं होते हैं, और जो नॉन फॉर्मल है उसमें फ्लेक्सिबल रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, यानी कि नीड के अकॉर्डिंग उसको चेंज किया जा सकता है। Formal education taught by trained teachers, और जो इनफॉर्मल है received from any and every person, यानी कि आप अपने आसपास चारों जहाँ भी आप रह रहे हो हर किसी से आप जो है इनफॉर्मल एजुकेशन गेन कर सकते हो, क्योंकि ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होती है। और जो नॉन फॉर्मल है ये टॉट बाय एक्सपीरियंस्ड ट्रेनर, जैसे कि हम कुछ डिप्लोमा वगैरह करते हैं, यानी कि हम स्कूल कॉलेज के जो मतलब आप डिग्री जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम, ये जो क्लासेस हैं नहीं ले रहे हो, मतलब इसके अलावा जो आप अदर कोर्सेज करते हो तो वो हम कह सकते हैं कोई नॉन फॉर्मल में वो आ जाता है, जो कि आप अपने नीड के अकॉर्डिंग करते हो, ओके, तो वो नॉन फॉर्मल एजुकेशन कहलाता है।
चलिए आई थिंक आपको तीनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा कि फॉर्मल, इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल में डिफरेंस क्या है। फिर है advantages of organising a campaign are, a campaign teaches principles, campaign teaches practices, creates conducive atmosphere for adoption, gives quick results with lower cost, deals with a problem important to a small number of people. किसी अभियान को आयोजित करने के क्या लाभ है? कोई अभियान सिद्धांतों के बारे में बताता है, व्यवहारों के बारे में बताता है, ये अनुकूलन हेतु प्रेरक माहौल को सृजित करता है, कम कीमत के साथ त्वरित परिणाम प्रदान करता है, या फिर अल्प संख्या में लोगों के लिए महत्वपूर्ण समस्याओं से संबंधित होता है। तो बात करें इसमें तो एक तो आप देखिए ये वाला ऑप्शन बिल्कुल नहीं होगा, स्मॉल नंबर ऑफ पीपल, क्योंकि ये कैंपेन जो होता है ये लार्ज नंबर ऑफ पीपल के लिए होता है, ठीक है, क्योंकि ये जनसंपर्क के अंदर आता है। ओके, मास कम्युनिकेशन। फिर है, ये तो होगा नहीं, gives quick results and lower cost, यानी कि डी तो होगा। ओके, यहां पर आप देख सकते हो कि इसी में है डी ऑप्शन, यानी कि बी होगा अकम्पेनिड प्रैक्टिसेस और it creates conducive atmosphere for adoption. Okay, तो यहां पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है बी, सी और डी, ये वाला बिल्कुल ही सही होगा। स्मॉल नंबर तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये लार्ज नंबर ऑफ पीपल में आपने पढ़ा ही होगा कम्युनिकेशन में आपका जो आता है इंडिविजुअल और ग्रुप और मास, उसी के अंतर्गत ये आ जाएगा, तो मास कम्युनिकेशन के अंदर आएगा। Semantic barriers in communication include specialist language, perceptual barriers, message overload, damage translation या फिर अंडरलाइन एजम्पशन। संप्रेषण में शब्दार्थ विषयक बाधाओं में शामिल होते हैं। विशेषज्ञों की भाषा, अवरोध, अवरोधपरक बाधाएं, संदेश अतिभार, खंडित अनुवाद या फिर अंतर्निहित पूर्वानुमान। तो संप्रेषण जब भी कम्युनिकेशन आपने पढ़ा होगा तो उसमें बहुत सारे बैरियर्स होते हैं, उसमें एक है सीमेंटिक बैरियर्स। तो जो सीमेंटिक बैरियर्स है वो किससे रिलेटेड होता है? शब्दार्थ से। तो या तो स्पेशलिस्ट जो है उसके लैंग्वेज आपको समझ में नहीं आ रही है, इस वजह से आप उसके अर्थ को क्लियर नहीं कर पा रहे हो, या फिर जो है डैमेज्ड ट्रांसलेशन है, या फिर अंडरलाइन एजम्पशन है, यानी कि पहले से ही आप एज्यूम कर ले रहे हो कि वो जो बोल रहा है वो सही नहीं है, या फिर आ, उसका बोलने का तरीका सही नहीं है, जो भी आपने पहले से ही अपना एजम्पशन तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ए, डी और ई। ए, डी, ई, तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही। यहाँ पर हम थोड़ा सा बैरियर्स देख लेते हैं। तो जो कम्युनिकेशन बैरियर होता है, यानी कि अगर बैरियर्स होगा तो जो कम्युनिकेशन हमारा वो इफेक्टिव नहीं होगा, प्रभावपूर्ण नहीं होगा। तो कौन-कौन से बैरियर होते हैं संचार, संचार बाधा के प्रकार? तो सिमेंटिक बैरियर जिसे शब्दार्थ बाधा कहते हैं, फिजिकल बैरियर ये शारीरिक बाधा, ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर संगठनात्मक बाधा, इमोशनल बैरियर भावनात्मक बाधा, पर्सनल बैरियर व्यक्तिगत बाधा, टेक्नोलॉजिकल बैरियर तकनीकी बाधा, कल्चरल बैरियर यानी कि सांस्कृतिक बाधा। तो इतने प्रकार के communication barriers होते हैं जो कि हमारे कम्युनिकेशन को अप्रभावी बनाते हैं।
अब आते हैं 60 नंबर क्वेश्चन पर। The learning process involve in for non formaleducation are. Okay, already इसको हम डिस्कस कर चुके हैं नॉन फॉर्मल एजुकेशन। तो लर्निंग प्रोसेस जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन में क्या-क्या, कौन-कौन सी लर्निंग प्रोसेस होंगी। पहला है training in practical skills, self analysis and reflection, abstract and theoretical, democratic discussion and dialogue, या फिर अथॉरिटेरियन एंड इम्पोज्ड। तो ये है गैर औपचारिक शिक्षा में। व्यवहारिक कौशलों में प्र-, प्रशिक्षण, आत्मविश्लेषण और चिंतन, अमूर्त और सैद्धांतिक लोकतंत्र, विचार विमर्श एवं संवाद, सत्तावादी और अधिरोपित। तो अथॉरिटेरियन तो नहीं होता है, आप पहले ही इसे पढ़ चुके हो, नीड बेस्ड होता है नॉन फॉर्मल एजुकेशन, तो अथॉरिटेरियन नहीं होगा। ओके, फिर डेमोक्रेटिक डिस्कशन एंड डायलॉग, तो हाँ ये बिल्कुल सही है, डी होगा। तो दो ऑप्शन में आप देख सकते हो डी है। जैसे हम जब भी कोई आंसर चूज करते हैं, अगर मान लीजिए आपको सारे ऑप्शन नहीं आ रहे हैं तो आप इस तरीके से ऑप्शंस को हटा सकते हो, मिनिमाइज कर सकते हो। जैसे कि हमें ई वाला पता है कि ई नहीं आएगा, तो आप देख रहे हो इसमें ई है तो ये वाला ऑप्शन कट हो गया, ये तो नहीं होगा। Okay, democratic discussion and dialogue आ जाएगा। तो आप देख रहे हो दो में डी है, पहला वाला नहीं है तो पहला वाला भी हट गया, अब दो है। फिर इसके बाद में सेल्फ एनालिसिस एंड रिफ्लेक्शन ये भी आएगा, तो बी वाला ऑप्शन चूंकि दोनों में है, डी भी है और बी भी है, ठीक है। अब मैटर करता है कि ए है या फिर नहीं, ए या फिर C, training in practical skills या फिर एब्स्ट्रैक्ट एंड थ्योरेटिकल। तो थ्योरेटिकल तो नहीं होता है, ट्रेनिंग इन प्रैक्टिकल स्किल्स होता है, यानी प्रैक्टिकली हम इसमें जो है अपने स्किल्स का यूज करते हैं, उसको प्रशिक्षण दिया जाता है प्रैक्टिकली। तो यहाँ पर आ जाएगा ऑप्शन ए बी और डी वाला, ए बी डी यानी कि दूसरा वाला बिल्कुल ही सही है। तो आप आंसर भी चूज करने का तरीका होता है कि किस तरीके से आप चूज करते हो। अगर सारे ऑप्शन नहीं आ रहे हैं तो एक एक ऑप्शन को आप कम करते जाओ। फिर है quasi experiment design can be non equivalent groups design, non cohort design, equivalent groups design, cohort या फिर ट्रू एक्सपेरिमेंट डिजाइन। तो जो क्वैसी अर्ध प्रायोगिक अभिकल्प हो सकती है, गैर समतुल्य समूह अभिकल्प, गैर सहगण अभिकल्प, समतुल्य समूह अभिकल्प, सहगण अभिकल्प या फिर सत्य प्रयोग अभिकल्प। तो जो क्वैसी एक्सपेरिमेंटल डिजाइन होती है ये कोहार्ट होती है, इसमें भी हम देख सकते हैं। अब दे, आप देख रहे हो यहाँ पर ए वन टू एंड फोर, इसमें डी नहीं है, एक ही ऑप्शन बच रहा है थर्ड, तो यानी कि डी के साथ में ए हो जाएगा नॉन इक्विवेलेंट ग्रुप्स डिजाइन, यानी कि कोहार्ट और नॉन इक्विवेलेंट ग्रुप डिजाइन हो जाएगा क्वैसी एक्सपेरिमेंटल डिजाइन में। तीसरा, तो कभी-कभी हमें आपको अगर एक भी ऑप्शन आ रहा है सही तो आप जो है आसानी से अपना करेक्ट आंसर चूज कर सकते हो। अब आता है दो लिस्ट दी गई है, पॉलीपेप्टाइड, पॉलीसैकेराइड, पॉलीडिप्सिया, पॉलीफेजिया। अब पॉलीपेप्टाइड यहाँ पर increase appetite, long peptide chain, long chain of carbohydrate molecules या फिर इंक्रीज्ड थर्स्ट। तो पॉलीपेप्टाइड जो होता है ये होता है long chain, long peptide chain. Polysaccharide ये होता है क्या, long chain of carbohydrate molecules, आपको पता ही होगा, पॉलीसैकेराइड, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड होता है, ठीक है। तो पॉलीसैकेराइड का मतलब है long chain of carbohydrate molecules. Polydipsia का मतलब होता है इंक्रीज थर्स्ट, जिसमें प्यास अधिक लगती है, और पॉलीफेजिया का मतलब है जिसमें अधिक भूख लगती है। जो पॉलीफेजिया है और पॉलीडिप्सिया, पॉलीडिप्सिया है, ये दोनों ही आपके डायबिटीज की सिम्टम्स हैं। ओके, तो यहाँ पर हमने देख लिया है, आ, इसमें जो राइट आंसर है यानी कि ए में आपका हो जाएगा लॉन्ग पेप्टाइड चेन, ए में सेकंड, ए में सेकंड दो ऑप्शन है, आगे देखना पड़ेगा। पॉलीसेकेराइड इसमें है long chain of carbohydrate molecules, तो थर्ड देखना पड़ेगा, तो चौथे में नहीं है, इसमें है ए का सेकंड, बी का थर्ड, सी का फोर्थ हो गया और डी का वन, तो तीसरा वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही है। फिर है 63 नंबर क्वेश्चन है, इसमें भी दो लिस्ट दी गई है, control point, critical control, critical limit या फिर डेविएशन, ठीक है। तो कंट्रोल पॉइंट है, इसमें जो राइट आंसर होगा कंट्रोल पॉइंट का, पहले हम देखते हैं क्रिटिकल कंट्रोल पॉइंट सीसीपी, जो कि आपके हजार्ड एनालिसिस में होता है। तो इसमें अच्छा, a point in a food system where control can be exercised and hazard minimise, hazard इसमें आ रहा है तो critical control point CCP hazard analysis में आता, तो बी में फोर्थ वाला ऑप्शन। अब देख सकते हैं बी में फोर्थ कहाँ कहाँ है, देखिए इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो ये दो ऑप्शन बिल्कुल कट हो जाएँगे। बचा दूसरा और चौथा, बी में फोर्थ है, अब देखते हैं ए में यहाँ पर थर्ड है, यहाँ पर सेकंड है, तो कंट्रोल पॉइंट जो है इसमें थर्ड है, तो देखते हैं failure to meet a required critical limit, ये नहीं होगा, ठीक है, तो यानी कि तीसरा वाला अभी से गलत हो गया, अब यहाँ पर हो गया चौथा, यानी कि ए में second. Any point in a food system where loss of control does not lead to unacceptable health risk, तो कंट्रोल पॉइंट में सेकंड आ जाएगा, क्रिटिकल कंट्रोल में आ जाएगा फोर्थ, ओके, क्रिटिकल लिमिट में आ जाएगा, देख सकते हैं सी में पहला है, इसमें आ जाएगा पहला prescribed tolerance that must be met to ensure that critical controls point effectively control microbial hazard. फिर आता है डेविएशन, तो इसमें तीसरा आ जाएगा failure to meet a required critical limit, तो हमारा जो फोर्थ वाला ऑप्शन है वो बिल्कुल ही सही है। इसको आप हिंदी में भी यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। चलिए अब आते हैं, यहाँ भी दो लिस्ट दी हुई है, टाइप ऑफ यार्न है और यहाँ पर इसकी डिटेल्स दिए गए हैं। अब जो कॉर्क स्क्रू यार्न होता है ये होता है क्या आपका कॉर्क स्क्रू यार्न है, ये है टू प्लाई यार्न, ठीक है। तो देखते हैं ए में और फ्लॉक और फ्लैक यार्न जो होता है ये सिंगल यार्न होता है, ठीक है। तो डी में फर्स्ट एक तो ये है फ्लॉक और फ्लैक यार्न, ये तो कंफर्म है सिंगल यार्न होता है।
तो डी में फर्स्ट यहाँ पर, डी में फर्स्ट यहाँ पर, ये दो हट गया ऑप्शन, बचे दो, पहला और तीसरा, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं ए में फोर्थ है, ए में सेकंड है, तो ए में फोर्थ का यान है, यहाँ पर फोर्थ टू प्लाई यान हो जाएगा। जो बकल यान है उसमें आ जाएगा तीसरा थ्री प्लाई यान, ठीक है। और जो नव यान है उसमें आ जाएगा सेकंड, नवयान का मतलब हो गया मल्टीपल प्लाई यान। तो पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो गया हमारा। कॉर्कस्क्रू में टू प्लाई यान होता है, बकल यान जो होता है थ्री प्लाई यान होता है, नव यान जो है मल्टीपल प्लाई, और फ्लॉक और फ्लैग जो होता है ये सिंगल यान होता है। तो पहला वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही है, ओके। फिर है 65 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर भी दो लिस्ट दी है, नेम ऑफ कांथा एम्ब्रॉयडरी है ये, और ये प्रोडक्ट है उसके। लैप, ये लैप जो होता है क्विल्टेड रैप अराउंड होता है। क्विल्टेड का मतलब होता है कि जिससे आपने रजाई गद्दा होता है ना कि दो कवर होते हैं और बीच में फिलिंग होती है, तो वैसे ही जो लैप का मतलब, क्विल्टेड का मतलब होता है कि दो कवर, ठीक है, जिसके बीच में कुछ फिलिंग्स हो, या फिर दो मोटे जो है हो आगे और पीछे, जिसके बीच कुछ भी आसानी से फिल किया जा सके, यानी कि डबल जो है कह सकते हैं डबल लेयर ऑफ क्लॉथ होता है इसमें। तो लैप में जो आ जाएगा क्विल्टेड, क्विल्टेड रैप अराउंड आ जाएगा। सोजनी क्या होता है, ये लार्ज बास्केट होता है, और जो ये है आपका, तो अब यहाँ पर हम ऑप्शन दे लेते हैं। लैप में सेकंड यानी कि ए में सेकंड दो ही ऑप्शन है, पहला होगा या फिर दूसरा होगा, और बी में होगा लार्ज ब्लैंकेट होगा, तो थर्ड वाला यानी कि पहला वाला हट गया। अब बी थर्ड सी में आ जाएगा फोर्थ बयान में, सी फोर्थ जो है बुक रैपर, और और जो होता है ये पिलो केस, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तकिए गिलाफ, क्विल्टेड और बड़ा कंबल और पुस्तक रैपर। फिर है यहाँ पर दो है मेथड दिया गया है और इसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है। Panel discussion, conference, project method या फिर लेक्चर मेथड। अब panel discussion, sorry panel session क्या होता है, where four to five persons conduct discussion before the audience, यानी कि ऑडियंस के सामने जब चार से पांच लोग बैठ करके डिस्कशन करते हैं तो उसको पैनल सेशन बोलते हैं। तो पैनल सेशन में फिफ्थ आ जाएगा, ठीक। अब देखते हैं ए में फिफ्थ, दो ऑप्शन है, ठीक है, ये दो हट गया। फिर दूसरे में दोनों में चार है, कॉन्फ्रेंस में चौथा यानी कि तो कंफर्म ही हो गया, दोनों में ही सेम है। Several people meeting to discuss any particular topic, आप लोगों ने कॉन्फ्रेंस अटेंड किया होगा जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं, मीटिंग्स होती हैं और किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर, यानी कि जो कॉन्फ्रेंस होते हैं उनमें टॉपिक, तो मेन टॉपिक दिया था, मेन टॉपिक के अंदर सब टॉपिक होते हैं जिस पर कि आप जो है पोस्टर या फिर ओवरऑल प्रेजेंटेशन तैयार करते हो और जाकर के कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंट करते हो, तो यानी कि पर्टिकुलर टॉपिक पर डिस्कशन होता है। प्रोजेक्ट मेथड है, इसमें पहला है, दूसरा प्रोजेक्ट मेथड में पहला देख लेते हैं, providing facts information by instruction to a group of learner, ये नहीं होगा, फर्स्ट नहीं होगा। सेकंड देखते हैं, an activity where learner solve a practical problem over a long period of time. जैसे बात है, आपको जब प्रोजेक्ट कोई आ, लेते हो तो उस पर बहुत लंबे समय तक काम करते हो, प्रैक्टिकली उसको समस्या को आप सॉल्व करते हो, तो यहाँ पर दूसरा आ जाएगा। और लेक्चर मेथड में पहला आ जाएगा, यानी कि providing facts information by instruction to a group of learner, यानी कि जब आप लेक्चर देते हो किसी फैक्ट या फिर इंफॉर्मेशन पर प्रोवाइड करते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो हमने देखा ए फिफ्थ, बी फोर और सी में आया था सेकंड प्रोजेक्ट मेथड, हाँ, तो चौथा वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। फिर है यहाँ पर दो है, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एंटरप्रेन्योर और डिस्क्रिप्शन इसका दिया है। तो ये इसका जो आंसर है उसमें ड्रॉप लिख करके लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि इसका जो आंसर है आपने चारों में से अगर कोई भी ऑप्शन लगाया होगा तो वो सही होगा, क्योंकि इसके जो आंसर है यहाँ पर सही नहीं दिए, ऑप्शन सही नहीं दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम कुछ देख सकते हैं, जैसे कि आप आ, क्या आया है, रिस्क टेकर जो है, तो रिस्क टेकर जो है लाइक चैलेंजेस, रिस्क लेता है, ठीक है। जो सेल्फ कॉन्फिडेंस इसके अंदर होगा तो वो इनिशिएटिव, परसिस्टेंट, परसेवरेंस हो सकता है। टास्क रिजल्ट जो ओरिएंटेड लोग होते हैं, ठीक है, जिनको रिजल्ट चाहिए होता है, तो हम कह सकते हैं कि वो इंडिपेंडेंस, इंडिविजुअलिटी, ऑप्टिमिज्म हो सकते हैं। लीडरशिप जो होते हैं क्रिएटिव, फ्लेक्सिबल, रिसोर्सफुल होने चाहिए। Originality, responsive to suggestion and criticism और फ्यूचर ओरिएंटेड में फोरसाइट या फिर परसेप्टिव। मतलब अकॉर्डिंग टू मी ये हो सकता है कुछ ऑप्शंस में गलत भी हो सकते हैं, लेकिन अब चूंकि यहाँ पर ऑप्शन दिया नहीं है तो इसमें आप कोई भी जो भी आपने लगाया होगा फिलहाल वो आपका सही होगा। चलिए 68 नंबर क्वेश्चन है, दो है टाइप ऑफ इंटरथोग्रिन, ये स्पेलिंग आई थिंक मुझे गलत लग रही है, और यहाँ पर डेफिनेशन दिया गया लिंग्विस्टिक, इंटरपर्सनल, इंट्रापर्सनल और एग्जिस्टेंशियल। हिंदी में देख लेते हैं, भाषाई, अंतर्वैयक्तिक, अंतरावैयक्तिक या फिर अस्तित्वात्मक। ओके, तो भाषाई का मतलब है लिंग्विस्टिक, सॉरी इसकी हिंदी में क्या है, बुद्धिमत्ता के प्रकार और उसकी परिभाषा दी, ठीक है। तो ये बुद्धिमत्ता के इंटेलिजेंस होगा, यहाँ पर स्पेलिंग गलत है, टाइप ऑफ इंटेलिजेंस। बुद्धिमत्ता का प्रकार लिंग्विस्टिक अगर है, लिंग्विस्टिक का मतलब हो गया है यहाँ पर knowing ability to use words to understand new ideas, यानी कि किसी भी नए आइडियाज को समझने के लिए आप कैसे वर्ड्स को यूज करोगे उसकी एबिलिटी होती है, ठीक है। तो लिंग्विस्टिक में तीसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इंटरपर्सनल में आ जाएगा पहला, Identifying different feelings, moods, motivation and tension in others. Interpersonal में अदर्स की जो मूड्स और मोटिवेशन, इंटेंशन और फीलिंग्स हैं उनको, उनकी पहचान करना होता है, और इंटरपर्सनल में खुद की, ठीक है। Understanding one's emotions and knowing one's strength, यानी खुद की स्ट्रेंथ, वीकनेस या फिर खुद के इमोशंस को समझना, वो इंट्रापर्सनल कहलाता है। और एग्जिस्टेंशियल जो होता है वो considering ultimate issues such as the purpose of life and the nature of death. तो सॉरी, इसका ऑप्शन तो मैं बताई ही नहीं। लिंग्विस्टिक में यानी कि थर्ड होगा, ए में थर्ड एक ही ऑप्शन है। अगर आपको लिंग्विस्टिक का मतलब पता है तो यहाँ पर आप आसानी से एक ऑप्शन है यही टिक कर दो। बी में पहला है, सी में फोर्थ है और डी में सेकंड है। तो अगर आपको चारों में से कोई भी एक ऑप्शन आ रहा है तो आपका आंसर बहुत ही आसानी से सही हो जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 69 नंबर क्वेश्चन है। अब यहाँ पर parenting style दी हुई है और उसका एक्सप्लेनेशन दिया गया, अथॉरिटेरियन, अथॉरिटेटिव, परमिसिव या फिर अनइन्वॉल्व। अब जो अथॉरिटेटिव होता है इसको डेमोक्रेटिक भी कहते हैं, ठीक है। इसको हम ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं डिटेल में, कई बार पढ़ाया है हमने, तो पिछले जो वीडियोस हैं उसमें आप देख सकते हो, इसको हमने पढ़ाया हुआ है। अथॉरिटेटिव या फिर हमको डेमोक्रेटिक कहते हैं, ठीक है। बर्नार्ड की आई थिंक है ये parenting style. अब अथॉरिटेरियन पेरेंटिंग जो है इसमें आ जाए, अथॉरिटेरियन जिसमें जो पेरेंट्स होते हैं बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्ट होते हैं, ठीक है। तो इसमें आ जाएगा parents show high levels of control and low levels of warmth towards their children. Authoritative and democratic parenting जो होता है, parents use moderate amount of control and are warmth and responsive to their children. Permissive में क्या होता है, इसमें ज्यादा ही छूट देते हैं बच्चे। Parents offer warmth and care but have little control over their children. Uninvolve में क्या होता है, किसी भी चीज में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, ना ही वो वार्मथ, ना ही वार्मथ बच्चों को प्रोवाइड करते हैं, ना ही कंट्रोल होता है, और minimize the time they spend with their children. कम से कम समय जो है अपने बच्चों के साथ वो व्यतीत करते हैं। तो अथॉरिटेटिव में फोर्थ आ जाएगा, तो ए में फोर्थ दो ऑप्शन है और बी में आएगा आपका पहला, यानी कि चौथा वाला ऑप्शन से, सी में थर्ड हो जाएगा और डी में सेकंड हो जाएगा। हिंदी में भी एक बार देख लेते हैं इसको। जो सत्तावादी लालन पालन होता है, माता पिता अपने बच्चों पर उच्च स्तरीय नियंत्रण दर्शाते हैं और निम्न स्तरीय स्नेही होते हैं, यानी कि स्नेह कम होता है बच्चों के प्रति, लेकिन नियंत्रण बहुत ज्यादा होता है। जो अधिकारवादी लालन पालन है, यानी जिसे हम डेमोक्रेटिक या फिर हम कह सकते हैं अथॉरिटेटिव, उसमें माता पिता अपने बच्चों पर मामूली नियंत्रण रखते हैं और उनके प्रति स्नेही अनुक्रियाशील होते हैं, यानी कि उन पर नियंत्रण कम होता है, यानी जितना चाहिए बस उतना ही नियंत्रण होता है, उनके प्रति अपना स्नेह भी दिखाते हैं और रिस्पॉन्सिबल भी होते हैं। अनुज्ञापालक जो लालन पालन है परमिसिव, जिसमें कि माता पिता स्नेही और देखभाल, यानी कि स्नेह दिखाते हैं, देखभाल भी करते हैं, लेकिन बच्चों पर कम नियंत्रण रखते हैं। और अनावस्थित लालन पालन यानी कि अनइन्वॉल्व, इसमें माता पिता ना तो स्नेही होते हैं और ना ही नियंत्रण रखते हैं और बच्चों के साथ न्यूनतम समय भी बिताते हैं।
जो इसमें सबसे बेस्ट parenting style होती है वो डेमोक्रेटिक या फिर अथॉरिटेटिव होती है, सेकंड वाला जो हमने पढ़ा, जिसमें कि कंट्रोल कम होता है, बच्चों के प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं, अपना स्नेह भी जो है दिखाते हैं। फिर है यहाँ पर लिस्ट दो दी हुई है, नीलोखरी यहाँ पर जो है प्रोजेक्ट दिए गए हैं और किसने इसको जो है फाइंड किया फिर स्टार्ट किया। नीलोखरी एक्सपेरिमेंट जो कि 1948 में स्टार्ट हुआ था, इसको स्टार्ट किया था एस के डे ने, ठीक है। इटावा पायलट प्रोजेक्ट 1948 में हुआ था और इनो इसको स्टार्ट किया था अल्बर्ट मेयर ने। मार्थंडम प्रोजेक्ट इसको स्पेंसर हैश ने शुरू किया था और गुड़गांव प्रोजेक्ट इसको एफ एल ब्रैनी ने स्टार्ट किया था। ये भी ऑलरेडी हम कई बार इसको बता चुके हैं। देख लेते हैं नीलोखरी जो एक्सपेरिमेंट है एस के डे के द्वारा स्टार्ट किया गया था। यहाँ पर मैंने जो है सन भी लिख दिया है। नीलोखरी और इटावा ये दोनों 1948 में है, मार्थंडम 28 में है और गुड़गांव प्रोजेक्ट 1920 में है। तो नीलोखेरी जो एस के डे ने यहाँ पर यानी कि जो ए में है वो थर्ड हो जाएगा, तो एक ही ऑप्शन है। देखा, अगर आपको एक आता है तो आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इटावा में पहला हो जाएगा और मार्थंडम में आपका सेकंड यानी कि स्पेंसर हैश ने और गुड़गांव का एफ एल ब्रैने है। तो ये आंसर बिल्कुल ही सही है। ओके, चलिए इसी के साथ हम अपने वीडियो का एंड करते हैं। आ, मिलते हैं इसके जो आप हमारे कितने क्वेश्चन बचे हैं, तीस क्वेश्चन आई थिंक बचे हुए हैं, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में फटाफट डिस्कस कर लेंगे, जिससे कि हमारा ये जो पेपर है वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगी, home science let's crack it नाम से ही मेरा टेलीग्राम चैनल है, तो वहां पर मैं ये पीडीएफ शेयर कर दूंगी, वहां से आप इसको ले सकते हो विद आंसर के साथ में। ओके, और साथ साथ में जो एक्सप्लेनेशन है वो भी मैं शेयर कर दूंगी, जो यहाँ पर मैं आपके साथ सामने एक्सप्लेन कर रही हूँ वो भी मैं शेयर कर दूंगी, जो भी हमारे पास है नोट्स। ओके, तो वहां से आप इसको ले सकते हो। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और ज़्यादा शेयर करिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay, thank you so much, bye bye and take care.